हेलो एवरीवन, कैसे सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Welcome back, this is your Atharva भैया, back again with brand new video. और यार इलेवेंथ बहुत ज़्यादा टफ लग रही है भैया, हम लोग ऑलमोस्ट इलेवेंथ के मिड में पहुंच चुके हैं। बहुत टफ लग रही है, जो हमने सोचा था, जैसा हमने सोचा था, जो हमारा प्लान था, गोल था, वैसा कुछ नहीं हो रहा। एवरीथिंग इज फॉलिंग अपार्ट। ऐसा लग रहा है कि हमसे कुछ नहीं हो पाएगा। सभी लोगों के दिमाग में ये थॉट आ रहा है, ऑफकोर्स आ रहा है, आता ही है। और हम लोग सीधा आज टॉपिक की बात करेंगे, सीधा हम लोग टॉपिक पर डिस्कशन करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी चीज़ कहना चाहता हूँ। देखो, इस वीडियो के पहली बात तो ये है कि हम लोग इलेवेंथ में आ चुके हैं, तो यार अब हमारी थोड़ी सी जो थिंकिंग कैपेसिटी है वो मेच्योर हो चुकी है, है ना, हम थोड़ा सा मेच्योरली सोचते हैं। तो इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती है जो आपको हर्ट करे, लेकिन पहली बात, मेरा इंटेंशन आपको हर्ट करने का नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं आपका एक फैमिली मेम्बर हूँ यार, ठीक है। आप सभी मेरी फैमिली का हिस्सा हो। कुछ बच्चे इसमें दो तीन सालों से जुड़े हुए हैं, कुछ बच्चे पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं। जितने भी लोग मेरे कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं इस चैनल के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू, इस कम्युनिटी के through, everyone is family now, ठीक है। और आपका बड़ा भाई होने के नाते ये मेरा फर्ज बनता है, अगर आप कहीं गलती कर रहे हो, अगर आप कहीं परेशान हो, तो मैं आपको समझाऊं, आपकी हेल्प करूं, ठीक है। और इस बीच अगर कहीं पर मैं कुछ ऐसा बोल जाता हूं जिससे आपको हर्ट हो रहा है, तो मैं पहले ही आप लोगों से माफ़ी मांग लेता हूं। ऐसा मेरा कोई इंटेंशन नहीं है, आप मेरे परिवार का हिस्सा हो और मैं आपके लिए केयर करता हूं, इस कारण से मैं आप लोगों को ये चीज़ें बता रहा हूं, ठीक है। अब हम लोग वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। तो पहले तो मैं तुम्हारी कंडीशन की बात करता हूं, ठीक है, फिर हम लोग आगे बात करेंगे इसके बारे में। इररिस्पेक्टिव ऑफ योर स्ट्रीम, फर्क नहीं पड़ता, कॉमर्स वाले हो आप, जेई वाले हो, नीट वाले हो, आर्ट्स वाले हो, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो पहले तो मैं तुम्हारी कंडीशन की बात करता हूँ। सबसे पहली चीज, आप में से काफी सारे लोगों ने तो ये गिव अप कर ही दिया होगा कि यार अब तो कुछ नहीं होगा, ट्वेल्थ में हम लोग बहुत अच्छा फोड़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट, बैकलॉग बहुत सारा बन गया, इतना बन गया है, इतना ज्यादा बन गया है कि अब लगता है कि भाई ये कभी कवर हो ही नहीं सकता, क्योंकि इतना ज्यादा बैकलॉग होने के बाद में ना तो बैकलॉग पर ध्यान जा रहा है, ना ही प्रेजेंट चैप्टर्स पर ध्यान जा रहा है। दूसरा, कोचिंग में आपकी काफी सारे टेस्ट हुई होंगी, जिन टेस्ट के अंदर हमारा कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा होगा, जिसके चलते हमारा जो कॉन्फिडेंस यहाँ था वो अब यहाँ पर आ चुका होगा, क्योंकि हमने सोचा तो बहुत था कि यार हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, लेकिन हमारे टेस्ट में स्कोर जो है वो कम हो रहे हैं और हमें इसकी बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है। तीसरी चीज़, हो सकता है आपकी कोचिंग के अंदर रीशफलिंग टेस्ट हुई हो, जिसके अंदर क्या होता है कि जो बच्चे अच्छा परफॉर्म करते हैं उनकी एक अलग बैच बनाई जाती है और जो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करते उनकी अलग बैच बनाई जाती है। हो सकता है कि इसके अंदर हमारा परफॉर्मेंस इतना अच्छा ना, ना रहा हो और इस कारण से भी हमें यह लगा हो कि हम इस कॉम्पिटिशन का हिस्सा नहीं है। चौथी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, अस्सी परसेंट से ज़्यादा कॉन्सेप्ट टॉपिक्स हमारे दिमाग में अभी नहीं घुस रहे हैं और हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्लास में क्या चल रहा है। इस कारण से ना हम अभी की पढ़ाई कर पा रहे हैं और ना हम पुरानी पढ़ाई कर पा रहे हैं। इन चार पॉइंट्स में इस देश के हर एक ग्यारहवीं के बच्चे की लाइफ सम अप हो जाती है। तो अब मैं जो आप लोगों से बात करने वाला हूं ये ध्यान से सुनना, क्योंकि इसके आगे अब हमें किन किन चीजों का ध्यान रखना है। देखो, सबसे पहली बात तो यह है कि ये हर एक इंसान की लाइफ में फेज आता है, ठीक है। ये जो 11th वाला फेज है ना, वो सभी की लाइफ में आता है। आपके सीनियर्स की लाइफ में आया था, मेरे लाइफ में आया था, मुझे भी बहुत टेंशन हुई थी, मैं भी बहुत रोया था, ठीक है, बहुत रोया था, ओके। तो एक बात समझ लो, इतना बहुत ज्यादा डिप्रेशन में जाने से पहले, कि ये आपकी लाइफ का एक फेज है जो आया है और जो निकल जाएगा। अब मैं ना आप लोगों से मुद्दे की बात करता हूं और मैं यहां पर तुम्हें मोटिवेट नहीं करूंगा, तुम्हें कुछ चीजें रियलाइज करवाऊंगा जिससे तुम अपने आप मोटिवेट हो जाओगे। देखो, मान लो फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, रैंडम नंबर्स लेते हैं। Please don't quote me on this random numbers कि भैया ये डेटा है वो डेटा है, तुम भावनाओं को समझो, ठीक है। मान लेते हैं कि ऑलमोस्ट 10 लाख बच्चे जेई के एग्जाम देते होंगे, है ना। हम लोग नंबर्स थोड़े साइड में रख देते हैं, पर हम लोग एग्जाम्पल ले रहे हैं। मान लो 10 लाख बच्चे जो है वो जेई के एग्जाम देते हैं। अब कोई भी एग्जाम हो सकती है, respect irrespective of whatever stream you have chosen. उस दस लाख, उन 10 लाख बच्चों में से ना 7 से 8 लाख बच्चों की कंडीशन तो यही है, मैक्सिमम मेजोरिटी बच्चों की कंडीशन यही है। तो आप अकेले नहीं हो, ठीक है, आप ऐसे अकेले बच्चे नहीं हो जिसके साथ ये हो रहा है। आप अपनी क्लास में खुद झांक के देख लो, आपको दिखेंगे मैक्सिमम बच्चों के साथ में यही सेम चीज हो रही है, सबकी कंडीशन सेम है। लेकिन ये बात जानने के बाद में आपके पास दो ऑप्शंस हैं। रिलैक्स हो जाओ ये सोचकर कि यार सभी के साथ तो हो रहा है, मैं कोई अलग थोड़ी हूं, है? सभी के साथ ये चीज हो रही है, सभी के साथ हो रही है तो मेरे साथ में भी हो रही है, ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन क्या तुम सबके जैसे हो? क्या तुम खुद के बारे में ये सोचते हो? बताओ मुझे एक बार। या फिर तुम खुद के बारे में ये सोचते हो, बचपन से तुमने ये सोच के रखा है कि नहीं यार मैं भीड़ से अलग हूं, मैं इस पूरी भीड़ का हिस्सा नहीं हूं, मैं भीड़ से बहुत आगे हूं, ये सोचा है ना खुद के बारे में। अगर आप हमेशा ये चीज सोचोगे ना कि यार सबके साथ हो रहा है, मेरे साथ में भी हो रहा है, तो आप भीड़ का एक हिस्सा बनकर रहोगे। हमारे यार एक बहुत नॉर्मल सी मेंटालिटी है कि अगर हमारे घर में लाइट जाती है तो हम कभी भी घर के अंदर कोई एरर रेक्टिफाई करने नहीं जाएंगे, हम सबसे पहले बाहर जाकर देखेंगे कि अगर सबकी गई है तो मैं रिलैक्स्ड हूं। लेकिन क्या हमें ये मेंटालिटी रखनी है कि यार सबके साथ में हो रहा है, सबकी 11th बिगड़ रही है, सबके साथ ही हो रहा है तो मेरे साथ भी होने दूंगा। 11 टफ लग रही है, अबे सबको लग रही है, लेकिन तुम में और उन 7-8 लाख बच्चों में फर्क है कि नहीं है? अगर तुम्हें हर चीज में नॉर्मल रहना है, एवरेज रहना है, तो फिर कुछ मत करो, ज्यादा एफर्ट मत डालो। उन 5-6 लाख बच्चों में आपका भी एक नाम ऐड हो जाएगा, किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। भैया हम ट्राई तो करते हैं, हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, लेकिन हमसे नहीं हो रहा, बहुत टफ लग रहा है हमको। आसान किसके लिए मेरे भाई? किसी के लिए नहीं है, ठीक है। जिस दिन तुम इस क्लास में आए थे, मैंने तुमको ये चीज पहले ही बोली थी कि ये क्लास टफ होनी है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे ये भी बोलते हैं कि यार शायद मैं तो इसके लिए बना ही नहीं हूं, मैं ना बिजनेस खोलूंगा। और ये आजकल इंस्टाग्राम पर 10 रील्स देख के हर बच्चा मोटिवेट हो रहा है कि यार मैं इसके लिए बना ही नहीं हूं, मैं तो ना बिजनेस करूंगा और मैं बिजनेस के लिए बनाऊं, मैं ये सब छोटी मोटी चीज़ों के लिए नहीं बना, मैं तो इसके लिए बनाऊं, उसके लिए बनाऊं। देखो मेरी जान, एक बात समझो, इस मोमेंट पर अगर आप अपनी पढ़ाई से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ कर रहे हो, अगर आप स्पोर्ट में बहुत अच्छे हो, बहुत हाई चांसेस है कि आप बहुत अच्छा फोड़ दोगे, या फिर अगर आप कोई ऐसी चीज कर रहे हो जिसके अंदर आपको बहुत सक्सेस मिल रहा है, तो एक बात समझ में भी आती है कि ठीक है बच्चा कुछ और कर रहा है जिसके अंदर उसको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, ठीक है। लेकिन मेजोरिटी बच्चों के साथ में ऐसा नहीं है। ये हम सिर्फ एक एस्केप ढूंढते हैं अपनी पढ़ाई से, क्योंकि हमको हमारी पढ़ाई बहुत टफ लग रही होती है, वो हमको करनी नहीं है, तो हम और नए नए ख्याली पुलाव बनाते हैं कि नहीं मैं ऐसा करूंगा, मैं ऐसा करूंगा, मैं ऐसा करूंगा। ये रियलिटी है। अगर तुम उसके, और यही चीज होती है, मेजोरिटी यही चीज होती है, है ना। अगर आप उससे कुछ बहुत अच्छा कर रहे हो, बहुत बेहतर कर रहे हो, तो बात अलग है। लेकिन मैक्सिमम बच्चे ना पढ़ाई कर रहे हैं ना कुछ और कर रहे हैं, वो बस एक कारण दे रहे हैं कि नहीं मैं ये करूंगा वो करूंगा, और खुद बैठ के फोन चला रहे हैं, बस फोन चला रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। आज पढ़ना चालू करोगे क्या हो जाएगा? बैकलॉग कवर करने में एक महीना लगेगा, दो महीना लगेगा, कभी ना कभी तो करना पड़ेगा ना। देखो अगर आज चालू नहीं करोगे कल करना पड़ेगा, लेकिन कल एक दिन कम हो जाएगा। परसों करना पड़ेगा, कर सकते हैं, लेकिन परसों दो दिन कम हो जाएंगे। ऐसे ही करते करते दिन कम होते जाएंगे। एक महीना आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ना, डेढ़ महीना करनी पड़ेगी, कर लेंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि जिस बच्चे ने अपनी ग्यारहवीं ट्रैक पर ले आई, 90% तो वो वहीं जीत दिया। आप सोचो कि अगर आप मेजोरिटी से, भीड़ से कुछ अलग करते हो, जो कि है 11 सुधार लेना, 11 में अच्छा फोड़ लेना, तो आप सोचो कि आप कितने आगे निकल सकते हो। हमको अपनी मेंटालिटी ये नहीं रखनी कि यार सबकी बिगड़ी है तो मेरी भी बिगड़ गई। हमको ये रखनी कि अगर सबकी बिगड़ी है तो मेरे पास मौका है कि अगर 11 सुधार लूंगा तो सबसे आगे निकल सकता हूं। देखो यार, सिलेक्शन होना ना होना, 11th-12th के बाद अपना डिजायर्ड कॉलेज मिलना ना मिलना, सब बात की बात है, सब 2 साल बाद की बात है, ठीक है, तब का तब देखेंगे। लेकिन अगर आज तुम रोज घिस रहे हो, मेहनत कर रहे हो, एफर्ट्स डाल रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो ना, ये स्ट्रगल कभी भी वेस्ट नहीं जाता। मैं तुम्हें नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपनी पूरी स्टोरी बताऊंगा, ये पूरे स्ट्रगल की, ये पूरे सीन की, मेरे साथ में ये चीज़ कैसे हुई थी, क्या हुई थी, मैं पूरी स्टोरी आपको बताऊंगा। और मैं इसलिए ये चीज़ आपको कह रहा हूं कि ये स्ट्रगल कभी भी वेस्ट नहीं जाता, ये मेहनत कभी भी वेस्ट नहीं जाती। लेकिन अगर आप अभी मेहनत ही नहीं करोगे, एफर्ट्स नहीं डालोगे, तो आगे लाइफ में कितने बड़े बड़े चैलेंजेस आएंगे, उसमें कैसे मेहनत करोगे, कैसे एफर्ट डालोगे। कल को कोई बच्चा डॉक्टर बनता है, है ना, अभी जो प्रेशर है, जो स्ट्रेस है, जिस दिन आप ओटी में हो, ठीक है, ऑपरेशन थिएटर में हो, उस समय अगर हमको कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है, वो जो स्ट्रेस रहेगा, उस समय जो दिमाग में स्ट्रेस रहेगा वो इससे ज्यादा रहेगा ना। तो इंसान के अंदर स्ट्रेस झेलने की कैपेसिटी होनी चाहिए, बताओ मुझे। इसीलिए आप 11th-12th को ऐसे मत देखो कि यार मेरा करियर बर्बाद हो जाएगा, कुछ नहीं करूंगा तो नहीं होगा, ये भी चीज मैं आपको बताता हूं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि हम मेहनत नहीं करेंगे, है ना। आप मेहनत डालो, और कुछ नहीं अपने पास अभी करने के लिए, और 2 ही साल है बस, ठीक है, मेहनत डालो, मेहनत करो, स्ट्रगल करो, रिजल्ट आ रहा है नहीं आ रहा फर्क नहीं पड़ता उससे, आप मेहनत करो। मैंने ना, और इसी बात पर तुमको मैं एक चीज बोलना चाहता हूं कि मैंने ना हमेशा अपने मोटिवेशन का एक सोर्स रखा है, वो है दूसरों का दर्द। मतलब किसी को दर्द पहुंचाना नहीं, किसी को हर्ट करना नहीं। लेकिन तुम एक चीज सोचो, जब भी तुम कोचिंग जाते हो, स्कूल जाते हो, तुम लोग आसपास बहुत सारे लोगों को देखते हो, रास्ते पे एक बेचारा इंसान ठेले पर इतना भारी सामान इतनी धूप में लेकर जा रहा है, क्या हमें डेली बेसिस पर उससे ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है? सोच के देखो एक बार, इमेजिन करके देखो, वो इंसान जितना, जितनी मेहनत एक दो तीन घंटे के अंदर कर रहा है ना, हम तो उतनी हफ्ते भर में नहीं कर सकते। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, उस इंसान को पता है कि जिंदगी भर मेहनत करनी है। देखो मेहनत तो हर जगह पर करनी है, लेकिन उसे पता है कि इस टाइप की मेहनत उसे जिंदगी भर करनी है। लेकिन हम एक चीज जानते हैं कि अगर हम लोग दो साल मेहनत डाल देंगे ना तो आगे की लाइफ सुधर सकती है। सोच के देखो, आपका घर यार मेरा घर है, ठीक है, आपके मम्मी पापा मेरे लिए मेरे मम्मी पापा जैसे हैं, और अगर आप उनकी आंखों में देखोगे ना तो एक ही चीज दिखती है कि वो अपने बेटे को, अपनी बेटी को सक्सेसफुल देखें। और वो इतनी एक्सपेक्टेशंस इसलिए रखते हैं क्योंकि आप वो चीज कर सकते हो, आप में वो पोटेंशियल है। एक और बात मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये चीज इंपॉसिबल सी लगती है ना कि भैया आप तो क्या हो जाएगा, आधी इलेवन निकल गई, ऐसा नहीं है। मैंने मेरे आस पड़ोस में ऐसे बहुत एग्जाम्पल्स देखे हैं जिन्होंने इस समय पर शुरुआत करके भी बहुत अच्छा फोड़ दिया। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये चीज पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अगर आप पॉसिबिलिटी की बात करोगे कि पॉसिबल है कि नहीं है, बिल्कुल है। It is our moral obligation to make an impact proportionate to our potential. समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? मतलब कि भगवान ने आपके अंदर जो पोटेंशियल डाल के भेजा है ना, ये हमारी मॉरल ड्यूटी है कि हम उतना इंपैक्ट इस सोसाइटी पर दें। कल को उठ के आप में से ही कोई बहुत तगड़ा सीए बनेगा, आप में से उठ के कोई बहुत तगड़ा सर्जन बनेगा, कोई बहुत तगड़ा डॉक्टर बनेगा, आप में से ही कोई उठ के किसी बहुत बड़ी कंपनी में कोडिंग कर रहा होगा जो आज के, आज से दस साल बाद किसी की लाइफ बदल रहा होगा। तो आपके ऊपर वो ड्यूटीज हैं, ठीक है, आपको पता नहीं है, लेकिन हर एक इंसान के साथ में एक ड्यूटी भेजी गई है। यार अभी ना और कुछ भी नहीं है करने के लिए, ठीक है भाई, हम कॉलेज में जाने के बाद में अपने रिलेशनशिप्स को देख लेंगे, ठीक है, हम कॉलेज में जाने के बाद में मस्ती कर लेंगे। मैं तुमको ये बात बता रहा हूं, अगर ये दो साल, मैं तुमको ये भी नहीं बोलता कभी भी कि तुम सिर्फ पढ़ाई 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 करो, मैं तुमको ये बोल रहा हूं कि अगर तुम दो साल मेहनत करना सीख जाओगे ना, मैं लिटरली तुमको कह रहा हूं कि आप बहुत आगे निकल जाओगे लाइफ में।
जो इंसान दो साल यहाँ पर मेहनत नहीं करता, मैं रिजल्ट की बात ही नहीं करता, मैं मेहनत की बात करता हूँ हमेशा। दो साल जो बच्चा यहाँ पर दो साल मेहनत नहीं करता ना, वो आगे जाके मेहनत करेगा। लेकिन जो बच्चा इस प्रेशर में, इस एज में मेहनत करना सीख गया, मैं तुमको बता रहा हूँ आप लाइफ में कुछ भी उखाड़ सकते हो। मैं तुम्हें अपनी स्टोरी भी सुनाऊंगा अगले वीडियो के अंदर, ठीक है। तो मेरी जान, इस वीडियो के साथ मेरा एक ही उद्देश्य था, आपको यह बताना कि आपके अंदर वो पोटेंशियल है और आप वो चीज़ कर सकते हो। मैं आपको ये चीज़ रियलाइज कराना चाहता हूं कि आप अभी भी उस ट्रैक पर आ सकते हो। देखो यार, क्या हो जाएगा, थोड़ा दो घंटा ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी एक महीना करनी, एक तुम सोचो ना, जिंदगी भर तो नहीं करनी ये चीज़, जिंदगी भर नहीं करनी ना, जीवन का बस और डेढ़ साल देना है इसमें। सोच के देखो, अभी हमारी एज कितनी होगी, सिक्सटीन, ऑलमोस्ट सिक्सटीन सेवनटीन के बीच में, बस एक डेढ़ साल और देना है। सोच के देखो कि by the time your eighteen nineteen आप इतने सारे लेसन सीख जाओगे इस प्रेशर से, इस स्ट्रेस से, कि आप लाइफ में किसी भी तरीके का स्ट्रेस हैंडल कर सकते हो। With that being said, I hope all of you enjoyed this video. Enjoyed तो मैं क्या ही बोलूं, I hope all of you learned something from this video. मैं आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट करता हूं कि, और मेरी ये हाथ जोड़कर आप सभी से विनती है कि यार आप में वो ताकत है, वो पोटेंशियल है, इसीलिए मैं आपको ये बोल रहा हूं करने के लिए। नहीं होता तो मैं कभी एक्सपेक्ट भी नहीं करता, मैं कभी बोलता भी नहीं, ठीक है। बट मेक श्योर कि जितना पोटेंशियल है, अगर तुम उतनी भी मेहनत कर लोगे ना, तुम भाई लाखों लोगों से आगे निकल सकते हो, वो टॉप वन परसेंट क्रीम लेयर में आ सकते हो, ठीक है। That being said, I hope all of you enjoyed this video. Love you all, take care. अगली टेस्ट में कैसे तुम्हारे नंबर ज़्यादा नहीं आते, देखो कि भाई ऐसे कैसे नंबर नहीं आ रहे, मैं दिखाता हूं मैं क्या चीज़ हूं, बस फाड़ के रख दो। Love you all, take care, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।